Hello friend, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम class 10th के चैप्टर सेकंड अम्ल क्षारक एवं लवण यानी कि acid bases and salt के जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है उनको देखने वाले हैं। ठीक है, जो आपके पास एग्ज़ाम में बहुविकल्प के रूप में आते हैं और साथ में हम वो भी क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे जो एक एक नंबर में आते हैं। तो गाइस चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं, अम्लीय विलयन का पीएच मान होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 2011, 15 और 19 में ये क्वेश्चन आ चुका है। ठीक है, एक नंबर में बहुविकल्प के रूप में ये आता है। गाइज मैंने यहाँ पे बहुविकल्प नहीं लिखे हैं, मैंने सीधे आंसर लिखा है। इसकी वजह यह है क्योंकि वीडियो लंबी हो सकती थी, ठीक है, इसलिए मैंने यहाँ पे सीधे डायरेक्टली आंसर लिखे हैं। जब भी आप एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन आए तो आप इस आंसर को लिखोगे जो मैंने यहाँ पे बताया है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। अम्लीय विलयन का पीएच मान होता है। तो दोस्तों अम्लीय विलयन का जो पीएच मान होता है वो होता है आपका सात से कम। ठीक है, और ये इस प्रकार से नहीं पूछा जाएगा, ये ऑप्शन में इस प्रकार से आएगा और इसका मतलब होता है पीएच लेस देन सेवन, पीएच जो है वो सात से कम होगा। ठीक है, तो समझ में आ गया जो अम्लीय विलयन है उसका पीएच मान कितना होगा, सात से कम होगा। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट होता है। दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं, क्षारीय विलयन का पीएच मान होता है। ये क्वेश्चन भी कई बार आ चुका है, क्षारीय विलयन का पीएच मान होता है। तो दोस्तों क्षारीय विलयन का पीएच मान होता है सात से अधिक। ठीक है, इस प्रकार, ठीक है, इसको हम कैसे दर्शाएंगे, पीएच ग्रेटर देन सेवन यानी कि सात से बड़ा होता है। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन भी पूरा होता है। तो अब चलते हैं हम तीसरे क्वेश्चन पे। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे है, उदासीन विलयन का पीएच मान होता है। उदासीन विलयन जो ना कि अम्लीय है और ना ही क्षारीय है, उदासीन है, उसका पीएच मान कितना होता है, सात होता है। तो ये क्वेश्चन कई बार रिपीटेड है, कई बार रिपीट हो चुका है कि उदासीन विलयन का पीएच मान कितना होता है। तो दोस्तों इसका पीएच मान होता है सात, ये इसका आंसर है। ठीक है, यहाँ पे चौथा क्वेश्चन है, साधारण नमक का रासायनिक सूत्र है। साधारण नमक, नमक जिसको कि हम आ, हमारे दैनिक जीवन का मुख्य भोजन का मुख्य अवयव है, ठीक है, उसका सूत्र क्या होता है, तो उसका सूत्र होता है NaCl। ठीक है, NaCl अगर इसका नाम देखा जाए रासायनिक नाम, तो इसे हम सोडियम क्लोराइड भी कहते हैं। ठीक है, तो ये तो चौथा क्वेश्चन है। पांचवें क्वेश्चन पे चलते हैं, विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र है। विरंजक चूर्ण जिसको कि ब्लीचिंग पाउडर भी कहा जाता है, ठीक है, उसका सूत्र कह रहा है, रासायनिक सूत्र, तो उसका रासायनिक सूत्र है C A O C L two, ठीक है। अगर इसका रासायनिक नाम पूछा जाए तो आप यहाँ पे लिखेंगे कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है। क्या है? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है। तो विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र क्या है? C A O C L two, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन पूरा होता है। छठे पे चलते हैं। किसी विलयन की, किसी विलयन की हाइड्रोजन आयन सांद्रता मापन हेतु प्रयुक्त स्केल को कहते हैं। क्या कह रहा है कि किसी विलयन की जो हाइड्रोजन आयन सांद्रता है उसको मापने के लिए जो स्केल होता है उसे हम क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसको कहा जाता है पीएच, पीएच स्केल उसे जो है कहा जाता है, ठीक है। ये तो छठा क्वेश्चन है। सातवें क्वेश्चन पे चलेंगे। दो विलयन ए तथा बी, यहाँ पे दो विलयन दिए हुए हैं, एक तो ए और दूसरा बी, के पीएच मान क्रमशः पाँच तथा आठ है, ठीक है। ए का कितना है? पाँच है, और बी का कितना है? आठ है, ठीक है। समझ में आ गया। तो कौन सा विलयन क्षारीय होगा? मतलब ये क्या पूछ रहा है कि जो ए वाला विलयन है उसका पीएच मान पाँच है और जो बी वाला विलयन है उसका पीएच मान आठ है, तो कौन सा विलयन क्षारीय होगा? तो दोस्तों यहाँ पे आपका होगा बी वाला, बी वाला जो है आपका क्षारीय विलयन होगा। इसकी वजह क्या है? क्योंकि मैंने आपको अभी ऊपर एक क्वेश्चन बताया था कि क्षारीय विलयन का पीएच मान कितना होता है, तो सात से अधिक होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो पाँच वाला है वो तो सात से कम है, यानी कि वो तो अम्लीय का होगा, और जो आठ है वो सात से अधिक है। मतलब इससे क्या स्पष्ट होता है कि जो क्षारीय विलयन है उसका पीएच मान कितना होता है? सात से अधिक होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर कौन सा है? बी वाला, ठीक है। बी का बिल जो होगा वो क्षारीय होगा। अब हम आठवें क्वेश्चन पे चलते हैं। C A O C L two, C A O C L two यौगिक का प्रचलित नाम है, ठीक है। तो इसका प्रचलित नाम है ब्लीचिंग पाउडर, या फिर हम इसे विरंजक चूर्ण भी कहते हैं, ठीक है। दोस्तों अगर आप इन सारे क्वेश्चन को पढ़ लेते हो तो हंड्रेड परसेंट मैं आपको, मैं ये गारंटी देता हूँ कि जो, जो भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आते हैं उनको आप सारे सॉल्व करके लाओगे, ठीक है। अब तो ये क्वेश्चन आठवां क्वेश्चन क्लियर होता है। नौवां क्वेश्चन हम देखते हैं। बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम एवं सूत्र है। जो बेकिंग सोडा होता है, खाने का सोडा जिसे हम कहते हैं, उसका नाम एवं सूत्र पूछ रहा है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए सूत्र इसका होता है N A H C O three, N A H C O three, ठीक है। और इसका जो रासायनिक नाम होता है वो क्या होता है? सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, ठीक है। तो ये नौवां क्वेश्चन यहाँ पे पूरा होता है। क्वेश्चन नंबर दस पे चलते हैं।
विरंजक चूर्ण बनाने की रासायनिक समीकरण लिखिए। ये क्वेश्चन आपके पास ऑब्जेक्टिव टाइप में नहीं आएगा, बल्कि एक नंबर में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे विरंजक चूर्ण बनाने की जो रासायनिक समीकरण है उसको हमें बताना है। तो यहाँ पे देखिए सी ए ओ एच का होल ट्वाइस प्लस क्लोरीन किप्सेस C A O C L two plus H two O. जो बूझा चूना है उसके साथ किसकी रिएक्शन हो रही है, क्लोरीन की। उसके बाद क्या बन रहा है, विरंजक चूर्ण प्लस जल बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ है कि जब हम जो बूझा चूना है उसकी रिएक्शन अगर क्लोरीन के साथ कराते हैं तो हमारा क्या प्राप्त होता है, विरंजक चूर्ण प्राप्त होता है, ठीक है। तो अगर ऐसा लिखने के लिए आए कि इसकी रासायनिक समीकरण दीजिए तो आपको ये वाली इक्वेशन देनी है, ठीक है। इसके बाद ग्यारहवां क्वेश्चन है, प्लास्टर ऑफ पेरिस की जल के साथ अभिक्रिया लिखिए। जो प्लास्टर ऑफ पेरिस है उसकी हमें किसके साथ रिएक्शन लिखनी है, वाटर के साथ हमें उसकी रिएक्शन देनी है, ठीक है। एक नंबर में ये क्वेश्चन पूछेगा, तो यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे देख लेते हैं C A S O four into half H two O plus three by two H two O, यानी कि जी ये प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र है, C A S O four into half H two O plus three by two H two O. तो यह यहाँ पे आपका बन रहा है C A S O four into two H two O, ठीक है। तो जो अगर हम प्लास्टर ऑफ पेरिस की जो रिएक्शन है उसकी अगर रिएक्शन हम वाटर के साथ कराते हैं तो यहाँ पे हमारा किस चीज़ का निर्माण होता है, C A S O four two H two O, जिसको कि हम जिप्सम भी कहते हैं, ठीक है। अगर आपको ये क्वेश्चन आए तो आपको ये रिएक्शन देनी है, ठीक है, ये वाली, ठीक है। इसके बाद चलते हैं हम प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र लिखिए। ये क्वेश्चन भी कई बार आ चुका है, ठीक है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र, तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र जो होता है वो होता है आपका C A S O four dot half H two O, ठीक है। हाफ एच टू ओ मतलब जो calcium C S O four है उसमें आधा क्या होगा, जल का मॉलिक्यूलर होगा, ठीक है। ये तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र है। अगर यहीं पे आ जाता है कि जिप्सम का सूत्र लिखिए, तो जिप्सम का सूत्र क्या होता है, C S O four dot two H two O, यानी कि दो अणु किसके होंगे, जल के होंगे, ठीक है। तो आपको ये देना है। अब यहाँ पे चौदहवां क्वेश्चन है, धावन सोडा का रासायनिक नाम एवं सूत्र लिखिए, ठीक है। धावन सोडा का रासायनिक नाम एवं सूत्र लिखिए। तो यहाँ पे देखिए रासायनिक नाम, रासायनिक नाम आपका क्या है, सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट। क्या है रासायनिक नाम, सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट। और सूत्र क्या है, N A two C O three into ten H two O, यहाँ पे डेका इसलिए आया है क्योंकि जो टेन होता है उसको हम केमिस्ट्री केमिस्ट्री की लैंग्वेज में क्या कहते हैं, डेका कहते हैं, ठीक है। और एच टू को हम डे हाइड्रेट कहते हैं, हाइड्रेट मतलब जल का वाटर, ठीक है। तो अगर आपको फॉर्मूला भी याद हो इसका तो आप इजीली इसका नाम बना सकते हैं। अब आप इसका नाम कैसे बनाएंगे, रासायनिक नाम मैं आपको बताता हूँ। सिंपल से N A two C O three, इसका नाम तो सभी को लगभग आ जाता है, ठीक है। इसका होता है सोडियम कार्बोनेट। और डेकाहाइड्रेट से आप सूत्र कैसे बनाएंगे, इंटू टेन एच टू, मतलब टेन मतलब डेका और एच टू मतलब हाइड्रेट, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इसे समझ सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। उस पदार्थ का नाम बताइए जो क्लोरीन से क्रिया करके विरंजक चूर्ण बनाता है। यहाँ पे ये चीज़ पूछ रहा है कि उस, उस रिएक्ट पदार्थ का नाम बताइए जो क्लोरीन से रिएक्शन करके क्या बनाता है, विरंजक चूर्ण बनाता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपका सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, यानी कि शुष्क बूझा चूने की जब क्लोरीन के साथ रिएक्शन होती है तो हमारा विरंजक चूर्ण तैयार होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है शुष्क बूझा चूना, जिसे हम सी ए ओ एच का होल ट्वाइस कहते हैं, ठीक है। सोलहवां क्वेश्चन है, अम्ल का जलीय विलयन विद्युत का चालन क्यों करता है? तो यहाँ पे आंसर है एच पॉजिटिव आयन के कारण, ठीक है। ये कभी-कभी दो नंबर में भी आ सकता है, अगर दो नंबर में आए तो थोड़ा आप इसके डिफाइन करके लिखेंगे, अगर एक नंबर में आए तो सीधे आप इसे लिखेंगे एच धनायन के कारण, ठीक है। तो सोलहवां क्वेश्चन कंप्लीट होता है। सत्रह क्वेश्चन पे हम चलते हैं। यहाँ पे सत्रहवां क्वेश्चन है, अपच के उपचार हेतु प्रयुक्त औषधियाँ कहलाती है। अपच, जो अपच होती है उसके उपचार के लिए जो औषधियाँ हम यूज़ करते हैं वो क्या कहलाती हैं? तो दोस्तों वह कहलाती है आपकी प्रति अम्ल, ठीक है। प्रति अम्ल आपकी वह कहलाती हैं। तो ये तो सत्रहवां क्वेश्चन है। अब हम अठारह क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में प्रबल अम्ल तथा प्रबल क्षार है। यहाँ पे चार दिए हैं, N H four O H, H C L, N A O H, H two C O three, ठीक है। तो इनमें से हमें प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार बताना है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार मैंने लिखे हुए हैं। तो यहाँ पे आपका प्रबल अम्ल है एच सी एल और प्रबल अम्ल है एन ए ओ एच, ठीक है। एच सी एल इनमें से सबसे ज़्यादा अम्लीय होगा और जो क्षार है वो सबसे ज़्यादा एन ए ओ एच है वो सबसे ज़्यादा क्षारीय होगा, ठीक है। तो ये थे सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप और एक एक नंबर के क्वेश्चन जो आपके बोर्ड में हंड्रेड परसेंट इन्हीं में से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है गाइस। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ऐसी ही, ठीक है। और हमारे चैनल से ज़रूर जुड़िए क्योंकि ऐसी ही वीडियो मैं आपके लिए रोज़ बनाता रहता हूँ। तो गाइस thanks for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में।